दिल्ली के जवाहरलाल नहरू युनिवरसिटी में रविवार को छात्र संगठन एवीवीपी और लेफ्ट कारे करताओं में हिंसक जड़प हो गए। को बंद कर दिया गया है वहीं पुलिस का कहना है कि अभी इस्थिती नियंत्रण में हैं घायलों को अस्पताल पहुचा दिया गया है दोनों पक्ष शांते पुर्ण तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं पुलिस ने कहा है कि दोश्यों पर उचित कारवाई हो की चली त पर उसने को लेकर हुआ पहले दोनों पक्षों में विवाद हुआ फिर मारपीट होने लगी इसमें दोनों पक्षों के कारेकरताओं को चोट आई है लेफ्ट संगठन के चात्रों का कहना है कि कावेरी होस्टल में कुछ चात्र नौनवेज खा रहे थे तभी एवीप कारे करता वहां पहुचे और विरोध करना शुरू कर दिया इसके बाद लेफ्ट चात्रों पर हमला कर दिया इस हमले में क्यी छात्र जख्मी हो गया है वहीं वहीं एवीवीपी कारेकरताओं ने बताया है कि रामनौमी में छात्रों ने कावेरी हॉस्टल में हवन और पूजा रखी थी, इसमें पूरे जेन्यू केंपस से छात्र आये थे, कुछ मुश्लिम छात्र भी कावेरी हॉस्टल में इफ्तार पार्टी चल रही थी, सब कुछ शान्ती से अच्छे से चल रहा था, तभी कुछ लेफ्ट छात्र आये और कहने लगे कि जेन्यू में पूजा हवन नहीं होगा, और उन्होंने विरोध कर मारपीट शुरू कर दी, इस हमले में हमारे 10 से 15 छात्र जखनी हुए हैं, कुछ महिला छात्राएं भी हैं, जिने च खाना चाते हैं, वे नहीं खाते हैं.